जरीपड का परिसर स्थीत नासे नगर फेम चोप में एक च्वेलस को बंदग बना कर बंदू की नौप पर करीब 20,43,000 रुपियों का माल लुटकर फरार होनी पाली दू आरुपियों को गिरफता क्या गया है सुद्रो के मताबिक इन दोनों को मत्य प्रतेश के कटनी से गिरफता क्या क्या है गटना के बाद पुलिस को मिले सुराख से पहले से ही पुलिस को आरुपी मत्य प्रतेश के होने का संदेश था जिसके बाद पुलिस ने उसी दिशा में अपनी कारिवाई को आगी बढ़ाती वे आरुपयों की तलाश शुरू करती और पुलिस को सफलताबे मिल गए शहर में दिन दहाडे सबक को जखचोर करने पाली खटना से दह्शत पचुई थी लेकिन यह है कि जरीपट का पुलिस स्टेशन अंतरगत नियू ठवरी कॉलनी प्लोट नबर 49 निवासी फर्यादी आशिश रविंडर नावरे की अर्विन चेलस के नाव से दुकान है सुवार को दो बजे की करीब दुकान में आखेरा बैटा था एस दोरान दो बाई से चार लोग पहुचे और इसमें से तीन लोगों ने दुकान में प्रविश कर शटर बन कर आशिश को बन तक बना कर मार पिट की और दुकान से आपुशन और नगती समेथ 20 लाग 49 रुप किया तमी माहिती देनार या केस मदे जशा अपलेला माहिती है दुपारी अडाई चे सुमारास चार लोगा नी ये उन तिथे सराफा दुकाना वर रॉबरी करून दोन मोटर साइकिल नी पढाले होते तिया नुशंगा ने इमिजेटली तपास पुन शहर पुलिस दलाला वेगवेगरे टीम स्थापित करून तपास करने आद आली होती काल रातरी परियंत अंदाजन 82 ठिकाना चे 400 तासा चे वर चे CCTV फुटेज तपासनी करने आद आली होती तपास सीजीरी फुटेज चे तपासनी मदे एक तारिकला हे लोग या लोगान पैकी एक व्यक्ती एका महिलान चोबत रेखी कराय साथी त्या दुकाना मदे आला होता हानी काई लहांची काई परचेज पन त्यानी केला होता ते सिजिरी फुटेज ची पून तपासनी करनेयात आली होती यानि त्या नुशंगा ने ते एक त्याचे नंतर ATM मदे जाऊन त्यानी कई पैशे विड्रॉल केले होते ते सर्व रात्री उशीरा परेंद बैंक्स ची संपर्क सादुन ते एकाउंट चे डीटेल्स घेनेयात आला होता आनि त्यान नंतर टेकनिकल इंटेलिजेंस टेकनिकल तपासा चे मदद घेऊन ते आरोपीज रात्री कटनी जबलपूर चे पुढे कटनी चे मागे 40 किलोमिटर एक शापरा मरुन गावात एका लॉज मदे थामले असले आची आमची खात्री जाली आमची जे पथक वेगवेगडे दिशेत अल्रेडी स्टैंड टू करनेयात आला होता उधारन एमपीच सिवनीच कड़े एक टीम होती काई टीम्स भंडारा रोडवर होते काई टीम्स वर्धा रोडवर काई अमरावती रोडवर काई चिंद्वाला रोडवर आशे परसन अखलेश भारतवाश के साथ दिशाहटवार की रिपोर्ट